स्वागत है स्टूडेंट्स आपका हमारे चैनल पर। आज हम करेंगे कक्षा 8 में विषय विज्ञान का व्हाट्सएप क्विज अभ्यास, जो कि 25 तारीख का है और सप्ताह 25 का है। इससे पहले हमने गणित का भी किया है, अगर आप नहीं किया है तो पहले उसको करें ताकि आप ये भी खोल पाएँ। चलिए स्टार्ट करते हैं प्रश्न नंबर 1 से। प्रथम पूर्ण रूप से संश्लेषित रेशा कौन सा है? उत्तर हो जाएगा नायलॉन। अगला है, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक का एक उदाहरण कौन सा है? उत्तर हो जाएगा बैकेलाइट। अगला है, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक की विशेषता क्या होती है? गर्म करने और अधिक कठोर हो जाती है और पिघलती नहीं है। अगला देखिए, सूक्ष्म जीवी को जीवों को किसकी सहायता से देखा जा सकता है? सूक्ष्मदर्शी से देखा जा सकता है। मादा एनिफिलिस मच्छर के काटने से कौन सा रोग होता है? उत्तर हो जाएगा मलेरिया। अगला है, संचरणीय रोगों का सबसे मुख्य कारक कौन सा होता है? उत्तर हो जाएगा घरेलू मक्खी। अगला देखिए, मिट्टी की उर्वरक क्षमता बनाए रखने के लिए कुछ पोषक पदार्थ मिट्टी में मिलाए जाते हैं। इन पोषक पदार्थों को क्या कहते हैं? उत्तर हो जाएगा खाद व उर्वरक। अगला देखिए, आजकल कृषि में अनेक यंत्रों का उपयोग किया जा रहा है। हार्वेस्टर यंत्र का उपयोग किया जाता है फसल कटाई में। पहला उत्तर हो जाएगा। बच्चों, ये था हमारा पूरा आज का सेशन, जिसमें हमने पहले गणित का किया था, अब हमने विज्ञान का किया है। आपको दोनों करने हैं ताकि आप पूरे में से पूरे नंबर ला सकें। जैसा कि आपको पता है कि उसका एक अलग से वेटेज है 20 नंबर का, जो आपके फाइनल सेशंस में जुड़ेगा, तो इसको करना ना भूलें ताकि आप पूरे में से पूरे नंबर लाएँ। धन्यवाद।